हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं SANGEETA आपके अपने YouTube channel sociology with SANGEETA में स्वागत करती हूँ। हम लोग भारतीय समाज शास्त्र का सीरीज़ कर रहे थे जो कि हमारे आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो इसी सीरीज़ को हम लोग आगे बढ़ाते हुए आज अक्षय रमनलाल देसाई जी के बारे में जानेंगे, जिन्हें कि हम लोग A.R.DESAI के नाम से भी जानते हैं। क्योंकि अक्षय रमनलाल देसाई नाम थोड़ा बड़ा हो जाता है, इसलिए हम लोग इसे शॉर्ट फॉर्म A.R.DESAI के नाम से जानते हैं। तो चलिए इनके जीवन के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ देखते हैं। इनका जन्म हुआ था 16 अप्रैल 1915 नाडियाड में और इनकी मृत्यु हुई थी 12 नवंबर 1994 बड़ौदा में, जो कि गुजरात राज्य के अंतर्गत पड़ता है। इनके पिता का नाम है मदनलाल बसंतलाल देसाई, जो कि स्वयं में एक महान साथी साहित्यकार थे, जिनका कि जीवन का जो उनका सिद्धांत था, उनके साहित्यिक रचना का इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो बड़ौदा में ही हुई थी, लेकिन इन्होंने उच्च शिक्षा मुंबई विद्यापीठ में जाकर अपनी कंप्लीट की थी। वहाँ पे ही उन्होंने पीएचडी जो कि 1948 में उन्होंने कंप्लीट किया था। मुंबई विद्यापीठ बोलने से ही हम लोग के दिमाग में किन के बात आती है, जीएस घुरिये जी के बारे में। जीएस घुरिये जो कि स्वयं एक मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य के समाजशास्त्री थे, तो उनके सानिध्य में रहकर A.R.DESAI ने अपनी पीएचडी की उपाधि, अपनी लॉ की उपाधि कंप्लीट की थी, जिसके कारण उनका जो मार्क्सवादी जीवन का परिप्रेक्ष्य था इनके ऊपर भी पड़ा था। A.R.DESAI पूरी तरह से हम बोल सकते हैं कि वो एक समाजशास्त्री थे, मार्क्सवादी विचारधारा के तो प्रवर्तक से थे ही, साथ ही साथ वो बहुत ही ज़्यादा कट्टर विरोधी थे। मतलब समाज के अंदर उन्हें जितनी भी तरह की जो जो भी प्रचलन, रीति रिवाज, संस्था है, इन ये उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, इसका वो विरोध करते हैं। चलिए इसके हम लोग जीवन के और आगे, इनकी पत्नी का नाम था नीरा देसाई, जो कि स्वयं में भी एक महिला समाजशास्त्री थी और महिलाओं का उत्थान किस प्रकार से किया जाए इसका लेकर वो बहुत ही ज़्यादा प्रयास करती रहती थी। इनके नेक्स्ट टॉपिक के हम लोग तरफ देखते हैं कि इनके कुछ इम्पोर्टेंस बुक हैं। भारतीय राष्ट्रवाद की सामाजिक पृष्ठभूमि, जो कि 1948 में इसकी रचना की गई थी। तो A.R.DESAI जी के जो पूरा जीवन चरित्र है, उनका जो उनका सिद्धांत है वो इसी बुक्स के ऊपर निर्भर रहता है। ऐसे तो उन्होंने बहुत सारी पुस्तकों की रचना की थी, लेकिन यहाँ पे मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट बुक्स को ही लेकर आई हूँ जो कि आपके आने वाले एग्जाम में हमेशा पूछे जाते रहे। तो सेकंड बुक है भारत में ग्रामीण समाजशास्त्र, जिसकी रचना 1969 में की गई थी। थर्ड बुक है भारत में राज्य और समाज, जिसकी रचना में की गई थी। और फोर्थ बुक है भारत में किसान संघर्ष, इसकी रचना 1979 में की गई थी। फिफ्थ बुक है भारत में विकास, ये इसकी रचना नाइन, ये भी 1979 में की गई थी। चलिए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ देखते हैं। इनके कथन, ये इन्होंने क्या कहा, A.R.DESAI, मैंने जैसे आपको पहले ही बताया कि वह कट्टर विरोधी थे, वो मार्क्सवादी विचारधारा के बहुत ही ज़्यादा प्रवर्तक थे, जिसके फलस्वरूप उन्होंने गांधी नेहरू को भी नहीं छोड़ा था। उन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि गांधी और नेहरू भारत पर राज करना चाहते हैं, क्योंकि जब अंग्रेज लोग आकर यहाँ पर शासन करने लगे और अंग्रेज सत्ता के विरोध में जब हमारे जनता, हमारे लोग कार्य कर रहे थे, गांधी जी नेहरू जी भी कर रहे थे, तो वे तब इस, इसके विरोध में वो कहते हैं, A.R.DESAI जी कहते हैं कि गांधी और नेहरू ये भारत को आज़ादी दिलाने के लिए संघर्ष नहीं कर रहे हैं, बल्कि इसलिए कर रहे हैं कि अगर वो अंग्रेज़ों को यहाँ से मार भगाते हैं तो गांधी और नेहरू भारत पे क्या करेंगे, राज करेंगे। इनके कथन से ही पता चल रहा है कि वो किस प्रकार से मार्क्सवादी विचारधारा के प्रवर्तक थे। इनकी जो थ्योरी है इसे कहा जाता है द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक मॉडल का सिद्धांत। मार्क्सवादी विचारधारा जैसे ही आएगा तो वो वैसे ही हम लोग को समझ जाना चाहिए कि ये द्वंद्वात्मक पद्धति की बात करेगा कि समाज में जितने भी वर्ग हैं, जितने भी आ, समाज की जितनी भी समितियां हैं, इसमें द्वंद्व विद्यमान रहेगा। और इसी ये जो द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक मॉडल का सिद्धांत है, इन्होंने ऐतिहासिक इसमें क्यों जोड़ा है, वे बोल रहे हैं कि हमारा जो भारत देश है ये एक ऐसा देश है जिसमें विभिन्न धर्म जाति के लोग आकर निवास करते हैं। समय समय पर बहुत सारे धर्म के नीति के लोग आकर यहाँ पर शासन किए हैं, जिसके फलस्वरूप उनका जो अलग-अलग धर्मों के लोगों का सिद्धांत, उनकी रीति रिवाज, संस्कृति भारतीयों के ऊपर में पड़ी है, जिसके कारण भारत की भी जो संस्कृति रीति रिवाज है उसमें भी कुछ न कुछ हानि पहुंची है। इसी के आगे बढ़ाते हुए वो जब द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक भौतिकवाद का सिद्धांत की बात करते हैं, इनकी जो कार्य प्रणाली है इसमें वे बताते हैं कि भारतीय समाजशास्त्रियों में A.R.DESAI, जिन्होंने अपने समाजशास्त्र के अध्ययन में द्वंद्वात्मक ऐतिहासिक मॉडल की लगातार वकालत की थी, इस संदर्भ में वे बोलते हैं कि भारतीय समाजशास्त्रियों के बीच भारतीय सामाजिक संरचना और इसकी प्रक्रिया को अपने उपचार में लगातार जो विकास कर किया जाता है उसे मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत रखा गया है। इसी के फलस्वरूप वो समाज में को तीन वर्गों में, भारतीय समाज को तीन वर्गों में बांटे हैं: पूर्व औपनिवेशिक काल, औपनिवेशिक काल और उत्तर औपनिवेशिक काल। इसके अंतर्गत वे बताते हैं कि पूर्व औपनिवेशिक काल क्या था कि जब वैदिक काल के लोग आए थे, जो पुराने यहाँ पे लोग रहते थे, तो जो वैदिक पूर्व वैदिक काल औपनिवेशिक काल में जो आर्य लोग आए, वो लोग क्या बोले कि ये जो आर्य किसे कहा जाता है? जो अभी के ब्राह्मण जाति के लोग हैं, तो जो नीची जाति के लोग तो उनका उन्होंने हनन किया, उनके ऊपर शासन किया, उनको वो कष्ट पहुंचाया और, और देखा कि इनकी जो रीति रिवाज अगर इनका इनको पर हम शासन करेंगे तो इसको हम लोग क्या करते हैं कि समाज में अपना स्थान अच्छा कर सकते हैं। तो जितने भी प्रकार के जाति धर्म के लोग थे, चाहे वह ग्वाला हो, बड़ई हो, या फिर कुछ भी जो जिनका धर्म जो का जिनका जो जाति था वो उनके पेशा पर आधारित था, वो उस समय उसका प्रचलन चल रहा था। तो इसके ऊपर आर्य लोगों ने कब्जा किया, उन्हें अपने अधीन बना लिया, अपना उन्होंने क्या किया, सेवा सेवादार बना दिया। फिर क्या आ गया, औपनिवेशिक काल। औपनिवेशिक काल किसे कहा जाता है? जब कोई देश से किसी दूसरे देश में जाकर शासन करता है और वहाँ के लोगों को अपने अधीन कर लेता है तो उसे कहा क्या कहा जाता है, औपनिवेशिक काल कहा जाता है। तो भारत क्या, मैं जैसे आपको पहले ही बताया कि भारत एक ऐसा देश है जिसमें विभिन्न धर्म जाति के लोग समय समय पर आकर यहाँ पर शासन किए। ब्रिटिश साम्राज्य के लोग भी यहाँ पर आकर शासन किए। उन लोगों ने देखा कि भारत में पहले से ही बहुत सारे धर्म, बहुत सारे जाति के लोग आके रह रहे हैं, जिसके कारण भारत की जो सांस्कृतिक स्थिति है, आर्थिक स्थिति है, वो पहले से ही कमज़ोर है। तो इसके ऊपर शासन करना बहुत ही ज़्यादा सरल होगा। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, सबसे पहले इसके आर्थिक व्यवस्था के ऊपर आघात किया। उन्होंने अंग्रेजों ने मुगल साम्राज्य के लोगों से मिलकर और उनकी सत्ता से मिलकर पहले क्या किया कि आप एक एजेंसी, एक कंपनी बैठाएंगे, ये बोल के उन्होंने उस बहुत सारे राज्यों को अपने अधीन कर लिया। बहुत सारे ज़मींदारों को लोभ दिया, लालच दिया, उन, उनको अपने तरफ मिलाया। इस प्रकार से फिर उन लोगों ने भारत के ऊपर शासन स्थापित किया। फिर बहुत सारे आंदोलन हुए, चंपारण आंदोलन, नमक सत्याग्रह आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, इरविन पैक्ट का समझौता हुआ। ऐसे बहुत सारे आंदोलन समाज की उन्नति करने के लिए समय समय पर होते ही रहे, जिसके फलस्वरूप क्या हुआ कि अंग्रेज लोगों को नाइनटीन फोर्टीज़ में भारत को आज़ाद करना पड़ा। तो आज़ाद करने के बाद क्या हुआ कि भारत, अंग्रेज़ तो यहाँ पर आकर पहले से ही बस चुके थे, जिसके कारण भारत की जो आर्थिक स्थिति थी, इसकी सामाजिक स्थिति थी, वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी थी। तो इसको उत्थान करने के लिए बहुत सारे संविधान की रचना की गई, जो कि किसके अंतर्गत आ जाएगा, उत्तर औपनिवेशिक काल के अंतर्गत संविधान की रचना की गई। यहाँ पे देखा गया कि हम ऐसे कौन से नीति नियम कानून को बनाएंगे जिसके फलस्वरूप समाज में भारत की जो स्थिति है वो सुदृढ़ हो सकेगी। तो इस उन्होंने नेहरू जी ने, गांधी जी ने ऐसे बहुत सारे कार्य किए। तो इसी के फलस्वरूप A.R.DESAI जी जो हैं वो भारत की जो वो नीति है, उनका जो सिद्धांत है वो क्या, उसमें उन्होंने जो पुस्तक थी उसमें उन्होंने वर्णन किया है कि, कि भारतीय राष्ट्रवाद की सामाजिक पृष्ठभूमि इनकी पुस्तक का नाम था, जिसमें उन्होंने बताया है कि ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में जो राष्ट्रवाद की जो भावना है, राष्ट्रवाद की जो भावना है कि हम राष्ट्र, अपने राष्ट्र के, के हित के लिए कार्य करेंगे, अपने राष्ट्र को किस प्रकार से हमारा सम्मान मिले इसके प्रति जो कार्य करेंगे, तो इसकी जो अध्ययन पद्धति थी उसको A.R.DESAI जी ने मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत इसे बनाया। और मार्क्सवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत बनाने के कारण उन्होंने बताया कि वो जो ऐतिहासिक जो द्वंद्वात्मक जो सिद्धांत है, जो भौतिकवादी का की व्याख्या वे करते हैं, उसमें उन्होंने बोलते हैं कि इस विभिन्न प्रकार के आंदोलन के फलस्वरूप क्या हुआ, ग्रामीण और शहरी जाति के लोग का उद्धार हुआ, ग्रामीण और शहरी जाति के लोगों का विकास हुआ, वर्ग संरचना बनी, सामाजिक गतिशीलता आई, शिक्षा और भारतीय समाज के अन्य पहलुओं पर भी इसे लागू किया गया। उनकी जो फर्स्ट बुक थी, जो the social background of Indian nationalism, इसमें ना केवल इसके मार्क्सवादी अकादमिक अभिविन्यास के बारे में वे बताते हैं, बल्कि इतिहास के साथ साथ समाजशास्त्र को किस प्रकार से एक ट्रेड सेंटर के रूप में बनाना है इसके बारे में भी वे वर्णन करते हैं। उनकी पुस्तकों के माध्यम से वो वर्णन करते हैं, जिसमें वे मार्क्सवादी विचारधारा के बहुत ही ज़्यादा कठोर प्रवर्तक भी माने जाते हैं। ये जो पुस्तक है ये द्वंद्वात्मक दृष्टिकोण से भारतीय राष्ट्रवाद का उद्भव के बारे में बताता है और ये उनका एक उत्कृष्ट प्रयास था। और A.R.DESAI जी के अनुसार भारत का राष्ट्रवाद ब्रिटिश उपनिवेशवाद द्वारा ही निर्मित हुआ है। उनके अनुसार क्या हुआ कि भारत में जो राष्ट्रवाद की भावना पनपी है, अगर अंग्रेज लोग नहीं आते तो हो सकता था कि भारतीय जो भारत माता बोल के जो संबोधन करते हैं, माँ की जो क्या बोलते हैं साइन उनसे बोलते हैं, माँ के रूप में भारतवर्ष को देखते हैं, हो सकता नहीं दे, गुलाम थे तभी तो वे भारत को माँ के रूप में संबोधित किए। अंग्रेजों ने औद्योगिकरण, आधुनिकीकरण इस प्रकार के जितने भी प्रयास किए इसका वे वर्णन करते हैं। साथ ही साथ ये भी बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ अंग्रेजों ने जो भारत के ऊपर शासन किया जिसके फलस्वरूप क्या हुआ कि सिर्फ हानि पहुंची है, लाभ भी पहुंचा है, रेलवे लाइन भी जो है, अंग्रेजी शिक्षा को प्रचार प्रसार मिला है। तो इस प्रकार से उनकी पुस्तक के माध्यम से वो भारत में राष्ट्रवाद के पूरा अच्छे प्रकार से उन्होंने वर्णन किया है। और साथ ही साथ भारत के जो तीन भागों में पूर्व औपनिवेशिक काल, औपनिवेशिक काल और उत्तर औपनिवेशिक काल के बारे में भी वे बताते हैं। साथ ही साथ वे बताते हैं कि जो भारतीय राष्ट्रवाद है वो क्या है, पूर्व ब्रिटिश साम्राज्य के ही अधीन ये आता है। तो आपको A.R.DESAI की जो सिद्धांत है वो बहुत अच्छी प्रकार से समझ में आ गए होंगे। और मेरे चैनल के साथ आप बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। हमारा 500 क्वेश्चन का सीरीज़ भी चल रहा है, जिसे भी आप प्लीज़ देखा करें। इसमें मैं ये कोशिश करती हूँ कि जो 500 क्वेश्चन का सीरीज़ है उसमें ऐसे ऐसे क्वेश्चनों को लाया जा सके जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो। तो मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.